वही कल के एपिसोड में एक चीज़ देखी गई थी कि प्रतीक सहजपाल जो है टेबल ही उलट उलट कर पूल में फेंक रहे थे। पहले उन्होंने टेबल ही उलट कर फेंक दी, फिर पूल में फेंकने लगे और टास्क नहीं होने देना चाहते थे। अब यहाँ पर एक चीज़ समझ में नहीं आ रही थी कि प्रतीक सहजपाल की टास्क से क्या दुश्मनी है। वो टास्क जिसका कल वो हिस्सा रह चुके हैं, उन्होंने उस टास्क को ख़राब किया, बाहर हो गए और अब उसी टास्क को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। In the name of entertainment ये कह रहे हैं कि तुम लोग टास्क ही मत करो, तुम लोग कुछ भी नहीं कर पाए। तो भाई इसी पर देख लेते हैं कि ये प्रतीक का गुस्सा जो था justified था या फिर एक तरीके का frustration उनका निकल कर बाहर आ रहा था। जानते हैं इस वीडियो के अंदर। Hello, this is Lisa Gangwani. Pratik Sehjpal जो हैं, कल ऐसा लग रहा था जैसे कुछ भी करने की कोशिश कर रहे हैं, टेबल ही फेंको, बे मतलब कि झगड़े करो, लड़ाइयाँ करो, ऐसा लग रहा था डे वन मोड में आ चुके हैं कि बस कुछ भी करो, ऑडियंसेस को एंटरटेन करना है तो कुछ भी करके कर देंगे। लेकिन भाई ऑडियंसेस बेवकूफ़ नहीं है कि आप टेबल ही उलट रहे हैं, आप जो हैं टेबलों को फेंक रहे हैं, टास्क नहीं होने देना चाह रहे हैं और ऑडियंसेस ये समझेगी कि अरे प्रतीक तो एंटरटेनमेंट कर रहा है, प्रतीक घर का भला कर रहा है, राकेश पर आप वहाँ इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि आपका शो में कॉन्ट्रीब्यूशन ज़ीरो है, आपकी वजह से हमें ये सज़ा मिली है। But Pratik, it was your frustration that was speaking. जी हाँ, साफ समझ में आ रहा था कि प्रतीक सहजपाल बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं about what has happened in the house. Gas supply रुक गई है और किस तरीके से लोग जो हैं टास्क में आगे बढ़ रहे हैं एक्सेप्ट फॉर प्रतीक सहजपाल, क्योंकि सिर्फ प्रतीक का ही एलिमिनेशन हुआ था और करण रिद्धिमा का। तो भाई ये सिर्फ प्रतीक की बौखलाहट नज़र आ रही थी, उनका गुस्सा तो किसी भी तरीके से justified नज़र नहीं आ रहा था। ना ही यहाँ पे राकेश गलत लग रहे थे, ना ही यहाँ पे कोई और गलत लग रहा था, कोई गलत लग रहा था तो वो सिर्फ प्रतीक लग रहे थे। जिसके लिए आप सभी लोग क्या कहना चाहते हैं कि आपको भी लगता है कि प्रतीक का ये जो गुस्सा निकला, टेबल वेबल फेंकने वाला, ये प्रॉपर्टी डिस्ट्रक्शन वाला, ये सिर्फ frustration था, justified बिल्कुल नहीं था? तो जल्दी से लिखकर बता दीजिए कमेंट सेक्शन में। बाकी तो आपको मैं चैनल के साथ इसी तरीके से जुड़े रहना है और भी कई सारी खबरें हैं लगातार आप तक पहुंचाते रहेंगे।